हेलो लेडीज़, नमस्कार, कैसे हैं आप सब? I hope सब लोग बहुत अच्छे होंगे और नई नई मम्मी बनी है तो बहुत सी जिम्मेदारियां भी आप सबकी बढ़ गई होंगी। सो फ्रेंड्स, आज के इस video में मैं आपको बताने वाली हूँ कि आपका बच्चा अगर हरी पॉटी कर रहा है तो क्या ये नॉर्मल है, इसके पीछे क्या क्या रीज़न होते हैं, आपको इसके लिए क्या करने की ज़रूरत है। सो फ्रेंड्स, आज का video आप सबके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है अगर आपका बच्चा भी हरी हरी पॉटी करता है तो। तो video को ध्यान से देखें, पूरा देखें और चैनल को जरूर SUBSCRIBE करें, पास में जो घंटी है उसको भी जरूर दबा लें। तो चलिए आज का video स्टार्ट करते हैं। जैसे कि फ्रेंड्स, आपका बच्चा अगर अभी ज़ीरो टू सिक्स मंथ का है तो आपने देखा होगा कि बच्चा कभी-कभी हरी पॉटी करता है। और जब हम बच्चों की हरी पॉटी देखते हैं, मतलब पॉटी का रंग हरा देखते हैं, तो हम टेंशन लेने लगते हैं कि बच्चा हरी पॉटी क्यों कर रहा है, कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है। तो फ्रेंड्स, बच्चा अगर हरी पॉटी करता है तो इसके पीछे कई रीज़न होते हैं। जैसे कि अगर आपका बच्चा गाय का दूध पीता है, जैसे आपका ब्रेस्ट फीड नहीं आता है और बच्चा बॉटल से फीडिंग करता है तो गाय का दूध पीता है, जिस वजह से बच्चे की हरी पॉटी आ सकती है। दूसरी कंडीशन होती है जैसे कि आप बच्चे को ब्रेस्ट फीड कराती हैं और आप कुछ ऐसा एसिडिक खा लेती हैं जो कि मतलब जिससे कि गैस ज़्यादा बनती है, जैसे कि आपने उड़द की दाल खा ली, अरहर की दाल खा ली, या फिर आपने अरवी, बैगन, भिंडी ऐसी कुछ सब्जियां अगर खा ली तो इस वजह से भी क्या होता है कि बच्चा हरी पॉटी करने लगता है। तो फ्रेंड्स, जब भी आपका बच्चा हरी पॉटी करता है तो आपको घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। जैसे मैंने आपको बताया कि इसके पीछे दो कारण हो सकते हैं, तो आप बिल्कुल मत घबराएं क्योंकि हरी पॉटी करना बिल्कुल नॉर्मल है। लेकिन नॉर्मल तब नहीं है जब बच्चा हरी पॉटी कर रहा है और बिल्कुल पानी की तरह कर रहा है, बिल्कुल पतली पॉटी कर रहा है, तो फिर आपको डॉक्टर को दिखाना चाहिए, तो फिर शायद कोई प्रॉब्लम हो गई है बच्चे को, ठीक है। इसीलिए जब भी बच्चा हरी पॉटी ठीक ठाक कर रहा है, पतली पॉटी नहीं कर रहा है तो नॉर्मल है, लेकिन जब पतली करें तो फिर दिक्कत वाली बात है, ऐसे में तुरंत डॉक्टर से जाके सलाह लें। सो फ्रेंड्स, I hope ये video आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। तो video को जल्दी से लाइक करें, चैनल को SUBSCRIBE करें, पास में जो घंटी है उसको भी दबाएं। Bye bye, thank you.